आज हम बात करेंगे शारदीय नवरात्रि 2023 कब से हैं और नवरात्रि के नौ दिनों में माता रानी को कौन से नौ भोग लगाने चाहिए। हिंदू धर्म में शारदीय नवरात्रि का विशेष महत्व है। नवरात्रि पर्व के नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। शारदीय नवरात्रि पूरे उत्तरी और पूर्वी भारत में बहुत उत्साह के साथ मनाया जाता है। नवरात्रि दसवें दिन अच्छाई की जीत के परिणाम के साथ बुराई के खिलाफ अच्छाई की लड़ाई की नौ रातों का प्रतीकात्मक उत्सव माना गया है। इस अवधि के दौरान माँ दुर्गा को शक्ति, ऊर्जा और ज्ञान की देवी के रूप में पूजा जाता है। माँ दुर्गा के भक्तों को नवरात्रि पर्व का इंतजार बड़ी बेसब्री से रहता है। पूरे नौ दिनों तक देवी के भक्त माता रानी की उपासना में लीन रहते हैं। मंदिर से लेकर घरों तक माँ के जय जयकारे सुनाई देते हैं। नवरात्रियों की तैयारी महीने पहले से शुरू हो जाती है। हिंदू धर्म में नवरात्रि का अत्यधिक महत्व है। साल में चार बार नवरात्रि मनाई जाती है, जिसमें चैत्र नवरात्रि, शारदीय नवरात्रि और दो गुप्त नवरात्रि शामिल है। नवरात्रि पर माता अनुसार माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा आराधना की जाती है। आज हम जानेंगे कि नौ दिनों में माता रानी को कौन से नौ भोग लगाए जाते हैं। चलिए जानते हैं शारदीय नवरात्रि कब से शुरू हो रही है। पंचांग के अनुसार अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से शारदीय नवरात्र शुरू हो जाती है और दशमी तिथि पर इसका समापन होता है। साल 2023 में अक्टूबर में शारदीय नवरात्रि पड़ रही है। शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि का प्रारंभ 14 अक्टूबर की रात ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर हो रहा है और इसका समापन 16 अक्टूबर की सुबह एक बजकर तेरह मिनट पर होगा। उदया तिथि से शारदीय नवरात्रि शुरू होंगी, जो कि 15 अक्टूबर के दिन है। इसका अर्थ है कि साल 2023 में शारदीय नवरात्रि 15 अक्टूबर से शुरू हो रही हैं। इस दिन घट स्थापना का शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तीस मिनट तक रहेगा। इस छियालीस मिनट की अवधि में घट स्थापना करना बेहद शुभ रहेगा। हालांकि घट स्थापना आमतौर पर पूरा दिन ही की जा सकती है। शारदीय नवरात्रि 2023 हिंदुओं का बड़ा त्यौहार है। शारदीय नवरात्र 15 अक्टूबर 2023 से शुरू हो रहे हैं। शारदीय नवरात्रि में नौ दिन तक माँ दुर्गा के रूपों की पूजा की जाती है। दुर्गाष्टमी 22 अक्टूबर 2023 रविवार को है। महानवमी 23 अक्टूबर 2023 सोमवार को है। शैलपुत्री पहला दिन। नवरात्रि का पहला दिन माँ शैलपुत्री का होता है। माँ की विधिपूर्वक पूजन के साथ ही उन्हें भोग में शुद्ध देसी घी चढ़ाना चाहिए। इससे माँ सभी कष्टों और रोगों से मुक्ति देती हैं। माँ ब्रह्मचारिणी दूसरा दिन। दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा के साथ शक्कर, सफ़ेद मिठाई, मिश्री और फलों का भोग लगाना चाहिए। इससे माँ विशेष वर देती हैं। माँ चंद्रघंटा तीसरा दिन। तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। माँ को दूध से बनी मिठाइयाँ और खीर पसंद है, इन्हें इसका भोग लगाना चाहिए। माँ कुष्मांडा चौथा दिन। माँ के कुष्मांडा स्वरूप की पूजा नवरात्रि के चौथे दिन की जाती है। उन्हें भोग में मालपुआ चढ़ाना अच्छा माना गया है। इस प्रसाद को बच्चों में बांट देना चाहिए।
माँ स्कंद माता पांचवा दिन। माँ स्कंद माता को केले का भोग लगाना चाहिए। इससे माँ आपको अच्छी सेहत का वरदान देती हैं। माँ कात्यायनी छठा दिन। ऐसा बताया जाता है कि नवरात्रि के छठे दिन माँ कात्यायनी को शहद का भोग चढ़ाना चाहिए। यह काफ़ी शुभ माना गया है। इससे आपके जीवन में मधुरता आएगी और आपकी आकर्षण शक्ति भी बढ़ती है। कालरात्रि सातवां दिन। सातवें दिन माँ कालरात्रि को गुड़ या उससे बनी मिठाइयों का भोग लगाना चाहिए। इससे माँ आपके संकटों से बाहर आपको निकालेंगी। माँ महागौरी आठवां दिन। माँ महागौरी को नारियल या उससे बनी मिठाइयों का भोग लगाना चाहिए। इससे माँ खुश होती हैं। माँ सिद्धिदात्री नवा दिन। आखिरी दिन माँ दुर्गा के नवे स्वरूप सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। इस दिन खासतौर पर माँ को अनार और तिल का भोग लगाना चाहिए। यह बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूँ।